नमस्कार, Sportsyaari देख रहे हैं आप, मैं हूं Nitin Bhardwaj. इंतजार की घड़ियां अब खत्म होने वाली हैं क्योंकि कल से यानी कि आईपीएल की शुरुआत होने जा रही है और पहला मुकाबला खेला जाना है गुजरात टाइटंस बनाम चेन्नई सुपर किंग्स। लेकिन इस आईपीएल में कुछ खास बातें हैं और वो खास बात ये है क्योंकि इस आईपीएल में पांच ऐसे नियमों को लागू किया जा रहा है जो आज से पहले कभी लागू नहीं हुए हैं। तो इस वीडियो में उन्हीं नियम्स के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार ऐसे कौन से नए रूल हैं जो इस ipl 2023 की तस्वीर बदल सकते हैं। और सबसे पहले मैं उस रूल के बारे में आपको बताऊंगा जिस रूल के बारे में सबसे ज्यादा चर्चा हो रही है। वो रूल है Impact player का रूल। जी हां, इस रूल के बारे में हर जगह चर्चा हो रही है क्योंकि ये ऐसा रूल है जो मैच के नतीजे को पूरी तरीके से बदल सकता है। तो आखिरकार impact player rule है क्या, तो मैं बताता हूं आपको। देखिए, Impact player rule में ऐसा है कि कोई भी टीम अपनी प्लेइंग 11 में एक ऐसे खिलाड़ी को मैच के किसी भी वक्त शामिल कर सकती है जब उसे लग रहा हो कि ये खिलाड़ी आकर मैच का रुख पलट सकता है। Impact player के बारे में टॉस के दौरान ही टीम को बताना होगा कि ये खिलाड़ी हमारे Impact player हो सकते हैं। और सबसे खास बात, अगर आप किसी विदेशी खिलाड़ी को Impact player चुन रहे हैं तो आपको अपनी टीम में से यानी कि प्लेइंग 11 में से एक विदेशी खिलाड़ी को ही बाहर करना होगा, क्योंकि आईपीएल के नियम के मुताबिक प्लेइंग 11 में सिर्फ चार ही विदेशी खिलाड़ी हो सकते हैं और इस रूल के मुताबिक ऐसे ही खिलाड़ी को आप बाहर कर सकते हैं जो विदेशी हो। वहीं अगर आप इंडियन प्लेयर को Impact player बनाना चाहते हो तो Impact player के तौर पर आप एक इंडियन को ही बाहर करेंगे। तो ये रूल जो है वो मैच का नतीजा बदल सकता है। वहीं इस रूल को लागू करने के लिए एक खास साइन का भी प्रयोग किया जाएगा। अब अंपायर्स जब Impact player rule को लागू करेंगे तो वो अपने दोनों हाथ को हवा में खड़े कर कर क्रॉस करेंगे। इसका मतलब कि Impact player अब लागू होने वाला है और 14 ओवर से पहले आप अपनी गेम में Impact player को लागू कर सकते हैं। तो चलिए दूसरे रूल की बात करते हैं। दूसरा रूल है कि अब टॉस के बाद भी प्लेइंग 11 आप डिसाइड कर सकते हैं। आमतौर पर होता क्या था कि पहले प्लेइंग 11 डिसाइड हो जाती थी, लेकिन अब कप्तान टॉस के दौरान ही दो तीन शीटें लेकर जा सकते हैं अपनी अपनी डिफरेंट प्लेइंग 11 के साथ और टॉस के ही दौरान वो अपनी प्लेइंग 11 चेंज कर सकते हैं। यानी कि अब पहले प्लेइंग 11 जो हम बताते थे, अब आप पहले प्लेइंग 11 ना बताकर टॉस के दौरान ही अपनी प्लेइंग 11 चुन सकते हैं। अब तीसरे रूल की ओर बढ़ते हैं। तीसरा रूल है, तीसरे रूल में अब आप नो बॉल और वाइड बॉल के ऊपर भी डीआरएस ले सकते हो। जी हाँ, ये पहली बार आईपीएल में होगा। आमतौर पर हमने देखा है कि डीआरएस सिर्फ या तो जब कैचेस के कॉल होते हैं, एलबीडब्ल्यू के कॉल होते हैं, बल्लेबाज या ओपोनेंट टीम जो है वो डीआरएस लेती है, लेकिन अब वाइड बॉल के ऊपर, नो बॉल के ऊपर भी डीआरएस लिया जा सकता है, जो कि मैच के नतीजों को पलट सकता है। क्योंकि हमने कई बार ऐसा देखा है जब अंपायर्स वाइड बॉल नहीं होती है तो वाइड बॉल दे देते हैं और वो पूरे मैच पर एक अलग ही अंतर पैदा कर देती हैं। तो अब नो बॉल और वाइड बॉल के ऊपर भी डीआरएस लिया जा सकता है। तो चौथा रूल क्या कहता है, देखिए चौथा रूल ये है कि अगर आप स्लो नेट रन रेट से गेंदबाजी कर रहे हैं तो मैच में ही आपको फाइन दिया जाएगा, यानी कि मैच में ही आपको उसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। पहले क्या होता था, जैसे ही आपको पता लगा कि गेंदबाजी वाली टीम जो है वो स्लो रन रेट के साथ ओवर कर रही है तो मैच के बाद उसके ऊपर फाइन लगाते थे। उसमें होता क्या था कि 25% मैच फीस का फाइन लगा देते थे, जो भी फाइन लगाते थे। लेकिन अब अगर अंपायर्स को लगा कि जो आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल कट ऑफ के मुताबिक ओवर स्लो हो रहे हैं तो मैच के दौरान ही फाइन लगाया जाएगा और बाउंड्रीज पर सिर्फ चार प्लेयर रखे जाएंगे। पावर प्ले के बाद बाउंड्रीज पर पांच प्लेयर होते हैं, लेकिन अगर आईसीसी कट ऑफ के मुताबिक बहुत धीमी गेंदबाजी हो रही है तो, तो उन पांच प्लेयर्स की जगह सिर्फ चार प्लेयर ही अब मैदान पर यानी कि बाउंड्री लाइंस पर दिखेंगे। तो वहीं आखिरी रूल की तरफ बढ़ते हैं और आखिरी रूल ये कहता है कि अगर मैदान पर कोई भी अनफेयर मूवमेंट अंपायर्स को दिखा तो वो तुरंत गेंदबाजी करने वाली टीम को या बल्लेबाजी करने वाली टीम को सजा दे सकते हैं। हमने कई बार देखा है जब विकेट कीपर कुछ मूवमेंट करते हैं या मैदान में खिलाड़ी कुछ मूवमेंट्स करते हैं तो अब अंपायर्स के पास अथॉरिटी है कि कुछ भी ऐसा मूवमेंट उन्हें दिखा तो वो तुरंत डेड बॉल करार कर देंगे और बल्लेबाजी करने वाली टीम को अतिरिक्त पांच रन दे दिए जाएंगे, यानी कि गेंदबाजी करने वाली टीम के ऊपर पांच रनों की पेनल्टी लगाई जाएगी। तो ये कुछ पांच बड़े नियम यानी कि आईपीएल में बदलाव होने जा रहे हैं इस सीजन में, जिसके बाद ipl 2023 एक अलग ही रंग में हमें दिखेगा। और वीडियो के आखिर में सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूं, और वो बात यह है कि My11Circle को डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड आप कहां से करेंगे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको My11Circle का लिंक मिल जाएगा और उस लिंक पर आप जाइए, उसे डाउनलोड कीजिए और टीम बनाइए। और अगर आप Sportsyaari के लिंक से डाउनलोड करते हैं तो आपको काफी सारे एक्स्ट्रा बोनस भी मिलेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा और अपना प्यार Sportsyaari के ऊपर यूं ही बरकरार रखिएगा। धन्यवाद।